जय हिंद बच्चों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जो कहानी शेयर कर रही हूँ वो रीड अलोंग ऐप पर है। आप मेरे साथ कहानी पढ़िएगा और ये कहानी कुदरत के रंग पर आधारित है कि प्रकृति ने हमें कितने सुंदर सुंदर रंगों से नवाजा है और कौन-कौन से रंग हैं, हम इस कहानी में ये देखेंगे। और कहानी के अंत में मैं प्रश्न पूछूंगी, आप उस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। इस कहानी का नाम है कुदरत के रंग, मनीषा चौधरी ने लिखा है।
चलो पढ़ते हैं। कुदरत के रंग।
नीली तितली कहती बाय,
अरे वाह, तुमने तो बहुत अच्छा पढ़ा।
पीली मधुमक्खी पीती चाय,
अरे वाह, तुमने तो बहुत तेज पढ़ा।
लाल मछली सोती आंखें खोलो खोले, यदि गलत है तो उसे सही करें।
वाह, तुमने तो खुद पढ़ा।
हरा मेढक टर टर बोले,
तुम बहुत अच्छा पढ़ रहे हो।
नारंगी बतख की सुनो,
बहुत बढ़िया।
बैगनी फूल पर इल्ली करती मज़ा,
वाह।
काली बिल्ली पर सजती नारंगी टोपी,
बहुत बढ़िया।
गुलाबी घर में भूरी चुहिया है छुपी,
वाह।
जामुनी मोजे लोमड़ी ने पहने,
बहुत बढ़िया।
हरा टिड्डा लगा सफ़ेद अखबार पढ़ने,
वेरी गुड, ऐसे ही पढ़ते रहो। शाबाश, तुमने सही पढ़ा।
लाल नाव में बैठी काली बकरी,
बेहतरीन। Well done.
हरा मगरमच्छ करे मसखरी,
ऐसे ही पढ़ते रहो।
गुलाबी सांप मज़े से खाता केक,
बेहतरीन।
पीली मुर्गी लिखती लेख,
वेरी गुड, ऐसे ही पढ़ते रहो।
पीला काला शेर देखो नदी में नहाए,
ऐसे ही पढ़ते रहो। गुड।
मेरी दो आँखों में सब रंग समाए।
Very good.
तो
शाबाश, तुमने यह कहानी पूरी पढ़ ली।
अब इसका प्रश्न है कि शेर किस रंग का था, टिड्डा कौन से रंग का था, और सबसे मुख्य प्रश्न कि आपको सबसे अच्छा रंग कौन सा लगता है। इन सभी के उत्तर आप कमेंट बॉक्स में लिखना और अपनी टीचर को लिखकर भी ज़रूर चेक करवाना। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।